शरीर के पास में, बॉडी के पास में ये शक्ति है कि वो समय पे एमएच काउंट बढ़ाए और उसको समय के हिसाब से घटाए या पूरा का पूरा सिस्टम क्लोज करे, बंद करे। अच्छा, ये काम कैसे करता है शरीर? कोई भी आपके अंदर हार्मोन है उसका रिलीज कैसे होता है शरीर के अंदर और मैन्युफैक्चरिंग कैसे होता है, बनता कैसे है? तो एक बात आप अपने पूर्वजों के साथ में कनेक्ट कीजिए। आपको याद है आपकी दादी, नानी, दादा, नाना याद है कितने बच्चे थे उनके? ना उन्होंने कभी एमएच काउंट देखा, ना कभी इसकी चिंता की, और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी fertility की। तो कितने बच्चे थे वो? काफी बच्चे उस समय होते थे और आज नहीं हो रहे। तो जरा फर्क देखते हैं कि आपकी दादी, नानी, दादा, नाना और आप में क्या फर्क है, मूलभूत क्या फर्क है, क्या कम हो गया जिससे fertility डाउन आ गई। तो एक चीज आपको बहुत आसानी से कनेक्ट करने को मिलेगा, समझने, समझ सकते हैं इस बात को कि सेम एज में वो अपने शरीर से ज्यादा काम कर सकते थे, शरीर से ज्यादा जोर लगा सकते थे। आप उसी एज में शरीर से उतना जोर नहीं लगा सकते। अगर अप्रोक्सीमेटली समझा जाए तो उनके शरीर से काम करने की क्षमता और आपके शरीर से काम करने की क्षमता में तकरीबन तकरीबन एक बटा दस या हजार परसेंट का फर्क आ गया। ये जोर लगाने की क्षमता क्या होती है? आप कोई भी जोर कैसे लगाते हैं? किसी को धक्का देना, खींचना, कोई सामान उठाना, चलना, गाना, नाचना, कोई भी काम करना, ये कैसे करते हैं आप? ये जोर कैसे लगाते हैं? पीछे आपकी सांस रुकती है। तो जोर लगाने की क्षमता जो कम हुई है उसमें आपने बेसिकली क्या खो दिया? सांस रोकने की क्षमता खो दी। तो fertility उसी के हिसाब से कम हो गई, मेटाबॉलिज्म कम खराब हो गया, diabetes, thyroid, blood pressure, heart disease, auto immune disorder, cancer, आप ऐसा कोई भी नाम लेंगे, ये सब मेटाबॉलिक डिसऑर्डर के साथ में जुड़ा हुआ है। आपके शरीर की काम करने की क्षमता, जोर लगाने की क्षमता जैसे कम होती है, आपके भोजन को इस्तेमाल करने की क्षमता भी कम हो जाती है। इसी को मेटाबॉलिक डिसऑर्डर कहते हैं। तो आपका भोजन आपका शरीर ठीक से यूज नहीं कर पा रहा है, इसीलिए सात तरीके के टिश्यू जो बनने हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, शुक्र लास्ट में बनता है यानी स्पर्म और ओवम, वो बनने का आपके अंदर शक्ति, जोर कम हो गया।
तो एएमएच काउंट कम हो जाएगा। जोर वो जो जिसकी वजह से टिश्यूज मैन्युफैक्चरिंग होता है, बनता है, वो अगर बढ़ा देंगे तो एएमएच काउंट बढ़ जाएगा, एग की क्वालिटी बढ़ जाएगी, एग के काउंट बढ़ जाएंगे, स्पर्म के काउंट बढ़ जाएंगे, स्पर्म की क्वालिटी बढ़ जाएगी, अच्छी हो जाएगी। जेनेटिकली भी अगर आपको कोई डेफिशिएंसी या गड़बड़ी है, डिस्क्रिपेंसी है, तो वो भी ठीक हो जाएगा कुंभक से, क्योंकि कुंभक से ही जेनेटिक ट्रांसफॉर्मेशन या बदलाव होता है, जिसे एपिजेनेटिक्स कहते हैं। तो इसको मैं और भी बहुत तरीके से आपको समझा सकता हूँ, घंटों घंटों समझा सकता हूँ। अगर आप मेरे साथ में बैठेंगे तो मैं इतना बड़ा लेक्चर दूंगा कि बैठे बैठे सो भी जाएंगे आप, मगर आप ठीक नहीं होंगे। कितना भी ज्ञान इकट्ठा कर लो, आपको पूरी किताब भी लिख दी जाए और आपने एक हफ्ता लगा के किताब पढ़ ली तो भी आपका शरीर ठीक नहीं होने वाला। स्टैम्प पेपर पे लिख लो। गूगल में कितना ज्ञान है, दुनिया की fertility कम हो रही है, ज्यादा हो रही है? कम हो रही है, तो सारा ज्ञान गड़बड़ है। इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए हमारे अंदर, होना चाहिए ना। सौ साल में कोई एक भी thyroid, diabetes, blood pressure, heart disease का मरीज ठीक हुआ? एक भी ठीक नहीं हुआ, एक भी ठीक नहीं हुआ। एटलीस्ट एक तो दिखाओ सौ साल के विंडो में। तो आपकी आंखें खोलना पड़ेगा आपको। कोई भी कुछ भी बोल रहा है आप सुने जा रहे हो। आप लोग समझदार लोग हैं, प्रूव तो करो। हाँ, समझदार लोग हैं आप लोग।